दिंपल कपाडिया और ट्विंकल खन्ना के आपसी रिष्टे में एक अलग ही हंसीम जाक से चलता है। कह दिया में जूनियर्स के साथ पोज नहीं देती। फिलहाल मुंबई अकेडमी आफ दे मुविंग इमेज का मुंबई फिल्म फेस्टिवल दो हजार चौबीस चल रहा है। यहीं अक्षय कुमार अपनी पतनी ट्विंकल के साथ डिंपल कपाडिया की फिल्म गो नोनी गो की स्क्रीनिंग अटेंड करने पहुँचे थे। यहां पूरे परिवार के बीच अच्छी बॉंडिंग देखी गई। इसी दौरान मजाक में डिंपल ने ट्विंकल को जूनियर का टैग दिया था। सोशल मीडिया पर ये वीडियो अब वाइरल हो रहा है। वाइट लेयर ड्रेस में ब्राउन और ग्रीन जैकेट के साथ डिंपल इवेंट के बाद पोज दे रही थी। इसी दौरान पीछे से डिंपल कपाडिया भी वहां पहुचती हैं। इसके बाद पैपराजी डिंपल से बेटी ट्विंकल के साथ पोज देने के लिए कहते हैं। तब डिंपल कहती हैं मैं जूनियर्स के साथ पोज नहीं देती। सिर्फ सीनियर्स ट्विंकल इवेंट में पीली साडी में नज़र आए। अक्षय कुमार इवेंट में फॉर्म शर्ट और ग्रे सूट में कि इससे पहले भी डिंपल कई बार ट्विंकल की खिंचाई कर चुकी हैं। फिल्मों से दूरी बनाने के बाद ट्विंकल किताबे भी लिख रही हैं। इसी दौरान उनकी बुक लॉंचिंग एवेंट में डिंपल ने माइक पर बोलते हुए ट्विंकल के कई सारे राज खोले थे। दिंपल ने अक्षय और ट्विंकल के मैरिड लाइफ से जुड़े सीक्रेट बताने शुरू कर दिये थे तब अक्षय कुमार पीछे से आकर हाथ से माइक बन करते हैं। उस वक्त ट्विंकल की पहली किताब मिसेस फणी बोन्स लॉंच हुई थी। दिंपल बेटी और दामाद अक्षय की खिचडा सेरेम्नी का जिक्र कर रही थी, जो शादी के ठीक बाद होता है। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करे शेर करें। और ऐसी ही दिलचस्प जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।